Hello all and welcome to Recognition IAS. Geography optional classes में हम लोग पेपर टू का डिस्कशन कर रहे हैं और इस पेपर टू में हम लोगों ने इंडस्ट्री तक के टॉपिक को देख रखा था। इसी के आगे कंटिन्यू करते हैं हम लोग ट्रांसपोर्ट का टॉपिक। ट्रांसपोर्ट का टॉपिक काफ़ी ज़्यादा फैक्चुअल है और ज़्यादा यहाँ पर कंसेप्ट्स एज सच डिस्कस करने को नहीं है, तो वन और टू क्लासेस में ये कंप्लीट हो जाएगा। इसके अलावा हम लोग इसके कुछ क्वेश्चंस भी डिस्कस कर लेंगे ताकि एक आइडिया लग जाए आपको कि कैसे आंसर्स राइट करना है। तो फटाफट शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। स्टार्ट करने से पहले Geography Optional के वो लोग जिनको स्टडी मटेरियल चाहिए वो सब्सक्राइब कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज़ के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं या फिर GS मेंस टेस्ट सीरीज़ के लिए भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के लिए आप ईमेल कर, आपको ईमेल करना होगा recognitionias@gmail.com पे। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि सिलेबस क्या है ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन टॉपिक का। It is सबसे पहले रे, road, rail, waterway, airway and all that, इन सब चीज़ों के बारे में पहले देखना होगा हमें और देखना होगा कि आखिर में इसका रीजनल स्केल पर क्या इसका महत्व है। इसके आगे growing importance of port on national and foreign trade, basically foreign trade के बारे में थोड़ी सी बातें करनी होगी। यहाँ पर जो हमारा कंसेप्ट्स या फिर कह लीजिए कि जो हमारे कंटेंट यूज़ हो रहे होंगे वो बेसिकली इकोनॉमिक्स के कंसेप्ट यूज, यूज हो रहे होंगे, तो ज़्यादा कुछ खास इंपॉर्टेंस है सच है नहीं यहाँ पर, लेकिन फिर भी हम लोग इसे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा trade balance, trade policy, export processing zone, इसके अलावा foreign trade policies, development in communication and information technology and their impact on economy and society, Indian space programme, ये हमारे टोटल फाइव टॉपिक्स हैं जिनको कि हमें इस ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन वाले टॉपिक में डिस्कस करना है। फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहले ट्रांसपोर्ट का काम थोड़े से फैक्चुअल जरूर है, लेकिन इसमें भी कंसेप्ट हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर कहता यही है कि ट्रांसपोर्ट एक ऐसा मीडियम है जिसके थ्रू पूरे टेरिटरी को या फिर कंट्री के अलग-अलग जोन को एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक इसे कनेक्ट किया जाता है। यहाँ की क्वालिटी और इसके जो इंफ्रास्ट्रक्चर सर्विसेज होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी कंट्री के डेवलपमेंट के लिए। अगर कंट्री का डेवलपमेंट करना है तो सीधी सी बात है, कहीं पर रिसोर्स पाया जाता होगा तो कहीं पर एग्रीकल्चर होगा, कहीं पर अगर डेवलपमेंट सर्विसेज के सेक्टर में होगी तो कहीं पर उसको लेबर फोर्स की ज़रूरत पड़ेगी। इन सब चीज़ों को कनेक्ट करने के लिए ट्रांसपोर्ट एक ऐसा लिंक या फिर नेटवर्क होता है जहां से जो भी लेबर फोर्स है या जो भी रिसोर्स है या जो कुछ भी है वो एक फॉर्मेट से दूसरे फॉर्मेट में या फिर कह लीजिए कि यहाँ से वहाँ पर इसे ट्रैवल कराया जा सकता है।
ट्रांसपोर्ट एक सब्सटैंशियल ग्रोथ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है और इनफैक्ट काफ़ी सालों से, पिछले कुछ सालों से ये अपने ग्रोथ को लगातार शो करते हुए आया हुआ है। ट्रांसपोर्ट इंडिया का जो है वो अलग-अलग फॉर्मेट में है, जैसे रेलवे, रोडवे या फिर, अ, रोड ट्रांसपोर्ट, पोर्ट हो गया, इनलैंड वाटर ट्रांसपोर्ट हो गया, कोस्टल शिपिंग हो गई, एयरपोर्ट, एयरलाइंस, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो बेसिकली ब्रॉड वे में आप इसे जो है फाइव फॉर्मेट में इसे डिवाइड कर सकते हैं। एक आप बोल सकते हैं कि ये रोड है, दूसरा आप बोल सकते हैं रेल है, थर्ड आप इसे एयरवे के बारे में बोल सकते हैं, फोर्थ is waterway. और इस वाटरवे में ही बेसिकली दो पार्ट हो जाती है, एक होती है इनलैंड और दूसरी होती है जहां पर आप कोस्टल या फिर कह लीजिए इंटरनेशनल Waterways. तो ये टोटल फाइव फॉर्मेट होते हैं। इसके अलावा कई जगहों पर पाइपलाइन भी एक फॉर्मेट लिया जाता है, but pipeline is only for the transport of goods, केवल और केवल सामान के लिए ही इधर से उधर इसको ले जाया जा सकता है। आगे अगर देखें तो ट्रांसपोर्ट देखिए किसी भी इंडस्ट्री के ग्रोथ के लिए और उसको क्विक मार्केटिंग करने के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। It lead to increase in demand of goods, transport create place utility, transport bridge the gap between the production and consumption centre. In fact अगर मैं कहूँगा कि अगर ट्रांसपोर्ट की इंपॉर्टेंस आपको दिखाना है तो आप जो अपने सिस्टम्स अप्रोच में, यानी कि जो आपने क्वांटिटेटिव रिवोल्यूशन के दौरान में जो मॉडल्स पढ़े हुए थे उसका भी आप यहाँ पर इंपॉर्टेंस दिखा सकते हैं। जैसे आपकी वेबर की मॉडल हो गई या फिर वॉन थ्यूनेन की मॉडल हो गई या फिर सीपीटी क्रिस्टॉलर की हो गई। इन सब एरियाज में ट्रांसपोर्ट को एक लिंक माना गया है कि ट्रांसपोर्ट के थ्रू ही एक स्थान से, एक जगह से, एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर जाया जा सकता है। और इसी वजह से ट्रांसपोर्ट को एक यूनिफॉर्म फॉर्मेट में लेकर के चला गया है, because this is the variable and this should be assumed in a uniform manner, ताकि जो चीज़ें होती हैं वो हमें अच्छे से समझ में आ सकें। तो यहाँ से भी आप इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रांसपोर्ट को दिखा सकते हैं। Transport help in stabilization of the price. यहाँ पर भी आप जो होता है एक एग्जांपल के थ्रू कोट कर सकते हैं कि जैसे कि गवर्नमेंट ने अभी प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड एक बना रखा है। इस प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड का मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि जितने भी एसेंशियल आइटम्स होते हैं, हालांकि एसेंशियल आइटम में अब काफ़ी ज़्यादा चेंजेस कर दिए गए हैं, फिर भी ओनियन हो गया, फ्रूट्स हो गए, वेजिटेबल्स हो गया, जितनी भी चीज़ें हैं यहाँ पर इनकी पूर्ति करना काफ़ी ज़रूरी होता है। पूर्ति करने का मतलब कि अगर मान लीजिए कहीं पर इसकी आ, कह लीजिए प्रोडक्शन हो गया या फिर जो होता है इसकी अगर सप्लाई कहीं अगर रुक रही है तो ऑब्वियस सी बात है डिमांड एंड सप्लाई कर्व के मदद से आप ये बोल सकते हैं कि there is going to be a very high inflation in that region. तो आप क्या करेंगे इसे, आप एक तो तरीका है प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड के थ्रू इसे मिनिमाइज करिए, सब्सिडाइज करिए, या दूसरा तरीका होता है ट्रांसपोर्ट को एकदम बढ़िया तरीके से आप उसे स्ट्रांग बना दीजिए ताकि कभी भी ये जो लिंकेज है वो टूटने ना पाए। तो this is very important for the stabilization of price.
Transport increase mobility of labour and capital, we have already discuss this. In fact यहाँ पर आप एक इंपॉर्टेंस दिखा सकते हैं, जिस तरीके से वेबर के मॉडल में आइसो डापेन का कंसेप्ट होता है, you can use this concept here, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। यहाँ से आप पेपर टू को पेपर वन के साथ में और लिटरेचर के साथ में भी लिंक कर पा रहे होंगे। वन बाय वन करके आप चीज़ों को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे रोड की, फिर रेल की, और फिर आगे जो भी चीज़ें आएंगी। रोड के बारे में, रोड ट्रांसपोर्ट काफ़ी क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर होता है for economic development of a country. इसके पीछे कारण यही है कि ये एक घर से दूसरे घर तक को कनेक्ट कर देता है, यानी कि आपको सबसे इफिशियंट और कन्वीनियंट वे जो मिलने वाला है वो रोडवेज ही मिलने वाला है। It influence the pace, structure and pattern of development. Ministry of Road and Transport highway encompasses construction and maintenance of national highway, administration of Motor Vehicles Act and central motor vehicle rules, formation of, uh, broad policies relating to road transport, environment issues and all that, जितनी भी चीज़ें आ जाती हैं। रोडवेज हमारे पास अलग-अलग तरीके के होते हैं, जैसे कि नेशनल हाईवे होती है, स्टेट हाईवे होती है, डिस्ट्रिक्ट रोड्स होती है, विलेज रोड्स होती है। अभी हम लोग वन बाय वन करके इनको डिस्कस भी करेंगे। National highway authority of India, that is N H A I, जो कि एक पी एस यू है और ये काम करती है रोडवेज के लिए ही। यहाँ पर it is responsible for development and maintenance and management of national highway entrusted to it and for matters related and incident thereto. इसके अलावा देखिए Indian academy of highway engineers भी है, जहां पर बेसिकली स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के मदद से आ, कह लीजिए कि ट्रेनिंग कराई जाती है जितने भी हाईवे इंजीनियर्स होते हैं। तो इनकी ट्रेनिंग करा करके जो high quality development of the road है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की जो रोड है, उसको यहाँ पर रिसर्च किया जाता है, उनके बारे में यहाँ पर पढ़ाई कराई जाती है, ट्रेनिंग कराई जाती है। National highway and infrastructural development corporation limited, it exclusively carry out the task of construction, upgrading, widening of national highways in part of the country. तो इस तरीके से अलग-अलग ये डिपार्टमेंट्स है जहां पर अलग-अलग इनका काम होता है। अगर हम लोग देखें कितने तरीके के रोड होते हैं तो वी हैव नेशनल हाईवे, इसके अलावा हमारे पास स्टेट हाईवे है, डिस्ट्रिक्ट रोड्स हैं, एंड फिर रूरल रोड्स या फिर आप इसे बोल सकते हैं विलेज रोड। अलग-अलग इनके काम होते हैं, जैसे कि जो आपका नेशनल हाईवे है, इनका प्राइम इंपॉर्टेंस होता है जो कंट्री और जो लार्ज सिटीज़ हैं और जो बिग इंडस्ट्रियल सेंटर्स हैं उनको आपस में कनेक्ट करना। अगर आप देखेंगे अपने पूरे इंडिया के मैप को, अलग-अलग तरीके से हमारी नेशनल हाईवेज जम्मू कश्मीर से लेकर के कन्याकुमारी तक फैली हुई है, इनफैक्ट गुजरात से लेकर के नॉर्थ ईस्ट तक भी फैली हुई है। नंबर ऑफ हाईवेज हैं, हालांकि यहाँ पर जो नंबरिंग है वो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और इसी वजह से गवर्नमेंट ने एक नया नॉर्म लेके आया है which is under development.
जहां पर ये बोला गया है कि जो हॉरिजॉन्टल लाइन्स होंगी उनको हम लोग इवन नंबर में रखा जाएगा और जो वर्टिकल लाइन्स है वो ऑड नंबर में रखा जाएगा। बट अभी ये काम चल रहा है, तो आप एक डेवलपमेंट के रूप में इसे याद कर सकते हैं कि the complexity of the numbering of national highways are under process for making this easy and less complex. तो इस तरीके से आप डेवलपमेंट को भी दिखा सकते हैं। नेक्स्ट जो आती है वो स्टेट हाईवेज आती हैं, जिसके लिए जो डेवलपमेंट रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटी होती है वो होती है पीडब्ल्यूडी, और ये हर एक स्टेट की अपनी अलग-अलग होती है। These road connect all the important centre of industry, trade, commerce of the state and national highway. The responsibility of the development and maintenance lies with the, uh, this is the state government, actually there is some typing mistake. Okay. District road में आ जाती है कि ये रोड जो होती है वो कनेक्ट कर रही होती है different part of the district के लिए। मतलब एक तरीके से आप ये समझ सकते हैं कि नेशनल हाईवेज एक ट्री है जहां पर ब्रांचेस के रूप में स्टेट हाईवे हो जाती हैं और सब ब्रांचेस के रूप में डिस्ट्रिक्ट रोड्स हो जाती हैं। और बाकी आपकी जो रूरल रोड है वो तो खैर छोटे-छोटे जो, अ, रूरल एरियाज होते हैं, विलेजेस होते हैं, उनको कनेक्ट करने के लिए होते हैं। यहाँ पर दो तरीके के होते हैं, एक होता है कच्चा और दूसरी होती है पक्का। पक्का मतलब मेटल रोड होती है और कच्चा मतलब भी नॉन मेटल रोड होती हैं। इनका काम होता है एक इस, ए, एक जगह से दूसरे जगह, मतलब कि वन विलेज को दूसरे विलेज पर कनेक्ट करने का। हालांकि अभी फ़िलहाल मेटलिंग ऑफ the roads का काम चल रहा है और हर एक विलेज को डिस्ट्रिक्ट रोड से कनेक्ट करने की एक कोशिश की जा रही है, डिमांड ये आ रखी है। आगे अगर बात करें तो जो एनएचडीपी है, मतलब कि यहाँ पर नेशनल हाईवे डेवलपमेंट प्रोग्राम है, is being, is mainly being uh, implemented by NHAI. It consists of different phases. जैसे सेवेंथ फेज इस समय चल रहा है। यहाँ पर फेज वन और फेज टू से ही डेवलपमेंट स्टार्ट हो गई थी, जहाँ पर जो नेशनल हाईवेज है उनकी लेनिंग, मतलब फोर लेन टू सिक्स लेन तक ये करने की कोशिश की जा रही है। लेनिंग का मतलब ये होता है, जैसे suppose this is the road and, uh, we have this divide here, and यहाँ पर मान लेते हैं कि ये डिवाइडर है, this is divider, ठीक है। अब यहाँ पर बीच में अगेन जो होती है एक रोड आ जाती है, तो this is actually four lane road, this is lane one, lane two, lane three and lane four. यहाँ पर हाईवेज के बारे में भी थोड़ा सा अगर आपको आइडिया दे दिया जाए तो हाईवेज जो होती हैं वो कुछ इस तरीके की स्ट्रक्चर होती हैं, इस तरीके से बनाया जाता है, जहाँ पर नीचे कोर्स मटेरियल रखा जाता है एंड then फिर आगे फाइन मटेरियल और फिर अल्टीमेटली ऊपर बिटुमिन की एक लेयर दे दी जाती है। This is highway engineering. जितने सिविल इंजीनियर्स होंगे उनको ये जानकारी होगी। लंबे लंबे फार्मूलाज होते हैं जिनको कैलकुलेट करके फिर इस पूरे के पूरे सिस्टम को डेवलप किया जाता है। इसमें अगर बात करें तो देखिए इसमें इस, अ, नेशनल फेज वन में ही गोल्डन क्वाड्रिलेटरल्स होती हैं, जो, जो फोर मेट्रो सिटीज हैं उनको कनेक्ट करने की बात यहाँ पर की गई है और इनफैक्ट ये कनेक्ट भी कर दिया गया है।
आगे अगर देखें तो देखिए north south and east west corridors भी बनाए गए हैं, जिससे कन्याकुमारी को श्रीनगर से और सिलचर को पोरबंदर से कनेक्ट कर दिया गया है, जिससे कि क्या है कि नॉर्थ साउथ में यह है कि जो इंडिया की टेरिटरी है from the top to the bottom and from the east to the west, ये अब कनेक्ट हो गई है। अब आगे कोशिश की जा रही है यही कि इनमें सब लेन्स निकाली जाएं, सब ब्रांचेस निकाली जाए और आपस में इसको कनेक्ट कर दिया जाए। Road connectivity of major port of the country to national highways, other national highway stretches. इसके अलावा फेज थ्री फोर फाइव में भी गवर्नमेंट ने रोड को एक्सटेंड किया है, मतलब कि आप कह सकते हैं कि सब ब्रांचेज इनकी निकाली गई हैं ताकि ये जो फोर मेट्रो सिटीज़ हैं इनसे हर एक एरिया को कनेक्ट किया जा सके। आगे अगर देखें तो नेशनल हाईवे डेवलपमेंट प्रोग्राम के फेज सिक्स और फेज सेवन में, this is actually phase six and this is phase seven, यहाँ पर जो है आगे डेवलपमेंट करने की बात कही गई है। और यहाँ पर अब जो कोशिश की जा रही है वो प्राइवेट बॉडीज़ को साथ में लेकर के आगे बढ़ने की बात कही जा रही है ताकि सिस्टम इफिशियंट हो, थोड़ी सी प्रोसेसिंग में तेजी आए और एक बेटर वे ऑफ डेवलपमेंट हमें देखने को मिले। इसके लिए डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स भी निकाले गए हैं। मॉडल्स के बारे में आप लोगों ने इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा, जैसे कि बीओटी मॉडल होता है, बी डबल ओ टी मॉडल होता है, टोल मॉडल होती है, toll operate and transfer model होती है। इसके अलावा ईपीसी मॉडल होती है एंड अभी फ़िलहाल में हाइब्रिड मॉडल चल रहा है और ये हाइब्रिड मॉडल आ जाती है। तो फिलहाल में this is the most prominent one. In fact whatever development that is going on in today at present that is going through with this hybrid model. तो ये हमेशा आपको पता होनी चाहिए, this is very important and you can use these model even in geography discussion. ठीक है, this is very important. Okay, phase seven में government has approved construction of roads along ring roads, bypasses और इनफैक्ट यहाँ पर अभी फिलहाल में जितने भी कह लीजिए कि रेलवे क्रॉसिंग्स हैं उनको बाईपास करने की यानी ओवरब्रिज बनाने की यहाँ पर भी बात कही जा रही है। इनफैक्ट इस पे काम करना भी शुरू कर दिया गया। That is the project here is Setu Bharatam project. Setu Bharatam project के थ्रू इस पूरे के पूरे सिस्टम को किया जा रहा है। आगे बात किया जाए अगर तो अब आगे आते हैं हम लोग प्रॉब्लम्स इन रोड सेक्टर के बारे में देख लेते हैं। Merits of road sector easily आप यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं कि this is the you can say कि this is the convenient mode because it connects house to house, not village to village और एनी अदर थिंग्स। तो आप ये हाउस टू हाउस यहाँ पर बता सकते हैं कि ये कनेक्ट कर रही होती है। इसके अलावा और भी बहुत सारे मेरिट्स हैं, जैसे कि ये जो होता है वो डिफरेंट व्हीकल्स को different type of different mode of transport को यहाँ पर अलाउ करता है, जैसे पेडेस्ट्रियन हो गई, डिफरेंट टाइप ऑफ व्हीकल्स हो गया। तो रोड सेक्टर जो होती है काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। एंड this is the अब you can also say road sector has historical importance. तो इन सारी चीज़ों को आप मेरिट में लिख सकते हैं, हालांकि मेरिट कभी ऐसा पूछा नहीं जाएगा, बट हाँ you always be ready with this merit and problems. तो प्रॉब्लम्स को हम लोग फटाफट डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले क्या है कि unmetalled roads and their improper management.
आप इसलिए यहाँ से समझ सकते हैं कि ये अनमेटल रोड का मतलब यही है कि ये कच्ची रोड हो गई और इम्प्रॉपर मैनेजमेंट इसमें होता क्या है कि अगर हल्की सी बारिश हो जाती है या फिर आ, सड़क पे अगर मान लीजिए कोई हेवी व्हीकल चली जाती है तो वहाँ पर रोड जो होती है वो कट फट जाता है, टूट जाता है। तो यहाँ से कनेक्टिविटी में काफ़ी प्रॉब्लम हो जाती है। दूसरी चीज़, हेवी व्हीकल्स को यहाँ पर मूवमेंट करा पाना this is nearly impossible, क्योंकि इसके लिए जो होती है आपको एक प्रॉपर मैकेनिज्म, प्रॉपर रोड चाहिए होती है, अदरवाइज यहाँ पर प्रॉब्लम हो जाती है। तो कहीं ना कहीं ये कनेक्टिविटी में ये प्रॉब्लम क्रिएट करती है। मिक्स ट्रैफिक है, मिक्स ट्रैफिक कहने का मतलब कि अलग-अलग व्हीकल्स की डिफरेंट डिफरेंट ट्रैफिक होती है, जैसे ट्रक्स हो गई या फिर जो हैवी एक्सल व्हील्स होती हैं, इन सब के थ्रू जो होती है मिक्स ट्रैफिक हो जाती है। और इस मिक्स ट्रैफिक के लिए we have not developed any road, मतलब कि what standard, standard क्या होना चाहिए कि हमारे पास अलग-अलग रोड होनी चाहिए अलग-अलग टाइप ऑफ व्हीकल्स के लिए। जैसे अगर पैसेंजर व्हीकल्स है उसके लिए वन टाइप ऑफ रोड होनी चाहिए, अगर मान लीजिए कोई हैवी ट्रक, लोडेड ट्रक है उसके लिए अलग रोड होनी चाहिए। सिमिलरली हैवी एक्सल्स जो 18 एक्सल्स की जो व्हीकल्स होती हैं, 20 एक्सल्स की जो व्हील्स होती हैं, उनके लिए अलग रोड होनी चाहिए, क्योंकि इन सबके डेवलपमेंट के लिए जो इंजीनियरिंग है वो भी डिफरेंट होती है। इनके वेट और इनके एक्सल्स, एक्सल्स का मतलब कि जितनी पहिए हैं या जितने भी कह लीजिए व्हील्स हैं उनको लेकर के फिर डिज़ाइन किया जाता है। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि हैवी रोड, हैवी कोई व्हीकल चली जाती है तो फिर वो रोड जो है वो थोड़ा सा धंस जाता है, मतलब कि वो जो होता है वो अंदर की ओर में चला जाता है। तो ये एक प्रॉब्लम होती है। दिस इज अगेन इग्नोरेंस, और कहीं ना कहीं जो होता है ये एक रोड सेक्टर के लिए भी प्रॉब्लम होता है। इसके अलावा मल्टीपल चेक पोस्ट होते हैं, इनएडिक्वेट साइड एमिनिटीज़ होती हैं। साइड एमिनिटीज़ का मतलब यही होता है, suppose this is a highway, ठीक है, ये हाईवे है और यहाँ पर स्पीड लिमिट लिखी हुई है 60 to 80 kilometre, whatever it is. Suppose you have to take a break, अगर मान लीजिए आपको कहीं ब्रेक लेना है तो आप रोड साइड में ही ले लेंगे and it is going to create congestion, traffic create कर सकता है। जितने भी नेशनल हाईवेज होंगे या फिर जितने भी आप लोगों ने एक्सप्रेस वेज वगैरह देखे होंगे, वहाँ पर देखा होगा आपने कि साइडवेज इस तरीके से बनाया जाता है जहाँ पर छोटे-छोटे मोटल्स हो गए या फिर जो है रेस्टोरेंट्स हो गए वो बनाए जाते हैं, ताकि आप जा करके यहाँ पर if you want to take rest और stop your vehicle you can stop here and you can also go and recreate some things here, या फिर कुछ भी अगर आपको खाना पीना है तो you can take from here. इसी को बोला जाता है siding. This is siding. Same case with the railways भी होती है, मेन ट्रैक होती है और साइड में अगर आपको कभी रेल को रोकनी है या फिर इसमें सामान डीबोर्ड कराना है तो फिर उसको साइड लाइन पे लेकर के जाया जाता है। तो this is basically the side amenities. Shortage of funds again जो होती है, कहीं ना कहीं fund is also a problem. For that what government has done, government has created different trust. Trust जिस तरीके से R E I T, R E I T S का नाम आप लोगों ने सुना होगा, सिमिलर केस इसी तरीके से एन आई I F बनाया गया है, national infrastructure and investment fund बनाया गया है। सिमिलर केसेस अलग-अलग तरीके के फंड बनाए जाते हैं, अपने अपने एक ऑब्जेक्टिव के लिए, अपने अपने कह लीजिए कि एक काम के लिए बनाया जाता है। इसके अलावा अनस्टेबल Road पॉलिसीज हैं, we have policies but they are very unstable, मतलब कि वो टाइम टू टाइम जो होती है कंटिन्यूअसली चेंज होती रहती है और कहीं ना कहीं ये एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है। Because road is like what, road का मतलब ये होता है कि ये लॉन्ग टर्म, मतलब कि अगर कोई Road बन भी रही है तो you have seen कि उसे चार से पाँच साल लग जाता है Road को बनने में, और अगर वहीं पर कोई पॉलिटिकल इंटरफेरेंस हो जाता है तो अट्ठारह से बीस साल भी Road बनने में लग जाती हैं। तो एक स्टेबल Road पॉलिसी होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि पाँच साल में जो गवर्नमेंट है वो आए Road पॉलिसी अपनी बनाए एंड then जो कोई दूसरी Road, अ, गवर्नमेंट आ जाती है तो अपनी Road पॉलिसी चेंज कर दे। इसके कारण से जो प्राइवेट बॉडीज इन्वॉल्व होती हैं उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना होता है, नंबर वन। नंबर टू, इसके कारण से फिर ये होती है कि Road की कंस्ट्रक्शन में काफ़ी ज़्यादा डिले हो जाते हैं और फिर लोकल पॉपुलेशन जो होती है उनको फिर प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो ये अपने आप में कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है। ठीक है, आगे अगर देख लिया जाए रेलवेज के बारे में, railways this is the lifeline of the nation and in fact railways जो होती हैं इंडिया में फोर्थ लार्जेस्ट हैं after, uh, US, then China and Russia के बाद जो होती है फोर्थ लार्जेस्ट रेलवेज हमारे इंडिया में है। It traverse the length and breadth of the country, providing the required connectivity and integration for balanced regional development. This is very important क्योंकि ये बहुत ही चीपेस्ट मोड होता है और ये आगे भी बढ़ रही होती है। The dedicated freight corridor is a project for new railway lines exclusively for carrying freight isolated from normal Indian rail traffic and passenger trains. Dedicated freight corridor का मतलब यही होता है कि अलग से एक लाइन लगाई जाएगी, अलग से एक, अ, कह लीजिए कि ट्रैक लगाया जाएगा ओनली फॉर द फ्रेट, केवल और केवल फ्रेट मालगाड़ियों के लिए ही केवल ये चलाई जाएगी। मालगाड़ी आप लोगों ने देखा होगा कि काफ़ी ज़्यादा डिले से चलती हैं, उसमें जीपीएस नहीं होता है, ट्रैकिंग नहीं हो पाती है और इसी वजह से जो होती है लास्ट ऑप्शन बना होता है जितने भी फ्रेट, अ, ट्रांसफ़र करने वाले जो भी इंडस्ट्रीज़ हैं या जो भी लोग हैं। अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये होती है कि पैसेंजर ट्रेन को हमेशा प्रेफरेंस दिया जाता है as compare to the freight trains. अब we have very limited track in our nation, इसके लिए अब पैसेंजर ट्रेन को जब भी आप प्रायोरिटी दे देंगे तो ऑब्वियसली डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, यानी फ्रेट ट्रेन जो होती हैं वो डिलेज हो जाएँगी। फ्रेट ट्रेन को हमें प्रमोट करना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि ये काफ़ी रिवेन्यू क्रिएटिंग होती है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ की ये काफ़ी फास्टेस्ट एंड सेफ मोड है इस पूरे के पूरे डेवलपमेंट के लिए।
Eastern Freight Corridor, Eastern Dedicated Freight Corridor will start from Ludhiana and all that. ये सारी डेवलपमेंट्स यहाँ पर दी गई है, you can go through with it and, uh, just memorize the details here, because if question comes you have to state some of the data. इसके अलावा, uh, use some points of the budget to explore more things in the question, and this is हमेशा चेंज होते रहता है, तो आपको ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखनी है। सपोज 2020 का पेपर है तो you have to read at least 2018, 19 and 20 का जो बजट है, सो that कि आप एक ब्रॉड पर्सपेक्टिव बना के रखे रहें और अपने आंसर्स में इनको इंक्लूड कर लें। Indian railway, okay, this is, uh, okay, fourth largest rail, uh, network है और बाकी थिंग्स आर गेटिंग रिपीटेड। अगर impact of, uh, railways on economy के बारे में अगर देखा जाए तो construction and expansion of the rail have improved the economy of the country, इसमें कोई डाउट नहीं है, because we have, suppose this is our, this is our India, okay, so you have already seen कि we have very limited areas for what resources. जैसे कि अगर मान लेते हैं कि ये जो एरिया है this is very rich in mineral resource. अब यहाँ पर आपको हर एक तरीके का मिनरल रिसोर्स मिल जाता है, चाहे वो मेटालिक हो चाहे नॉन मेटालिक हो। इसके अलावा we have this area for petroleum, this area for petroleum. तो अब यहाँ से petrol obviously you have to distribute throughout the nation. Mineral resource आपको या तो इंडस्ट्री यहीं पर सेटअप कर दीजिए या फिर जहां पर भी इंडस्ट्री है वहां पर लेके जाना पड़ेगा। Suppose you are using road, road use करेंगे तो ऑब्वियसली बहुत ही लिमिटेड रिसोर्स पहुंच पाएंगे and there will be delay in the production and manufacturing. तो इसके लिए क्या किया जाता है कि हम लोग रेलवेज को ही प्रेफर करते हैं। In fact you can also refer the history here कि 1853 में जब भी, अ, फर्स्ट रेलवे चलाई गई थी वो कोल के ट्रांसपोर्ट के लिए बेसिकली यूज की गई थी। तो this is very important for the economic development and societal development also, क्योंकि जनता जो पब्लिक है वो एक जगह से दूसरी जगह अगेन इसी मोड को यूज करती है अगर काफी लंबी दूरी तय करनी है तो। It has played significant role in development of cotton textile industry in Maharashtra and Gujarat, क्योंकि इंडस्ट्री के टॉपिक में हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ था कि जो कॉटन एरियाज हैं वो कहीं ना कहीं डिस्ट्रीब्यूटेड है अलग-अलग जगहों पे, और हमारी जो हैंडीक्राफ्ट्स हैं या फिर कह लीजिए कि जो हमारे हथकरघा उद्योग हैं वो जैसे यूपी में भी हैं और डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में भी है, कर्नाटका, इन सब एरियाज में है। तो यहाँ से कॉटन ग्रोइंग रीजन से इन इंडस्ट्रीज की तरफ में लेकर के आने के लिए दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको एक fastest and safest mode of transport की जरूरत पड़ेगी। इसके अलावा different industries like jute industry या coal industry, tea plantation and जितनी भी तरीके की इंडस्ट्रीज हैं वहां पर रेलवेज एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। रिसेंट डेवलपमेंट जैसे कि अभी किसान एक्सप्रेस ट्रेन चलाई गई है ताकि फार्मर्स की इनकम को डबल किया जा सके। करंट अफेयर्स में आप लोगों ने इसे देखा होगा कि फिलहाल एक ट्रेन जो होती है महाराष्ट्र से हरियाणा की ओर में चलाई गई है और सेकंड ट्रेन जो है वो आंध्र प्रदेश से चलाई गई है। तो this is very important and you can use these current affairs topics in your answers. Merits of railways के बारे में हालांकि you guys already know but still one by one करके कुछ मेरिट्स को डिस्कस कर लेते हैं। Like this is a easy mode of transport क्योंकि you have lot of space here as well as यहाँ पर कन्वीनियंट हो जाता है काफ़ी ज़्यादा। इसके अलावा एक्सेलरेटेड इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए this is very important. Agricultural development के लिए अगेन काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि जितने भी सीड्स हैं या जो प्रोडक्ट्स हैं उनको एक जगह से दूसरे जगह पर अवेलेबल कराना और जल्दी अवेलेबल कराना this is very important. And agriculture मतलब कि railways play important role here. It connects remote culture, जैसे कि अब सपोज लद्दाख है या जम्मू एंड कश्मीर है या फिर अरुणाचल प्रदेश है या नॉर्थ ईस्ट की कोई भी एरियाज हैं, उसको अगर मेनलैंड से कनेक्ट करना है तो road is an option no doubt, but it is the it is not the cheapest, ये महंगा हो जाएगा और इस वजह से अगर टूरिज्म भी है तो वो भी कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ हो रही होगी। बट अगर वही रेलवेज हो गई तो रेलवेज के थ्रू काफ़ी ज़्यादा और काफ़ी लोग कम्यूटर्स काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो इसके कारण से जो वॉल्यूम है वो बढ़ जाएगा और इस वजह से जो होती है जो यहाँ की कल्चर है वो भी अच्छे से कनेक्ट हो रही होगी। It helps in maintenance of law and order also because suppose we have very limited uh, defense as well as paramilitary uh, people. तो इस वजह से एक जगह से दूसरी जगह पर अगर फास्टेस्ट मोड में डेवलप कराना है या फिर चीज़ों को लेकर के जाना है, अगर अपने जितने भी आर्टिलरीज हैं या जितनी भी चीज़ें हैं उनको अगर लेकर के जाना है तो ऑब्वियसली हमें एक फास्टेस्ट मोड की ज़रूरत होगी। जहाँ पर रेलवेज़ अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्योंकि ये कई सारी चीज़ों को और बल्क में वॉल्यूम में चीज़ों को लेकर के जाने में एक कह लीजिए कि जो होता है रखता है अपने पास पोटेंशियल। तो अब इसी इसी वजह से this is very important in maintenance of law and order also. This is the fastest mode of transport. You cannot say fastest because airway is the fastest mode, लेकिन फिर भी this is faster than other road mechanism.
This is cheapest mode of transportation for bulky material. Obviously volume ज़्यादा रहेगा तो फिर जो इसकी प्राइस है, जो इसकी कॉस्ट है, वो कम आएगी। It connect hinterland with the sea port, again this is very important. It promote national integration, क्योंकि एक जगह से दूसरे जगह के कल्चर को कनेक्ट करने में काफ़ी आसानी हो जाती है, तो इससे हमें एक नेशनल इंटीग्रेशन की भावना आती है। इनफैक्ट आप लोगों ने देखा होगा, suppose you have to go South India, अगर आप नॉर्थ इंडिया में हैं और अगर आपको साउथ इंडिया में जाना है तो what mode you will choose? First priority will be airways, no doubt, but airways में लगेज का काफ़ी ज़्यादा बाउंडेशन होता है, आपको एक लिमिटेड लगेज ही लेकर के चलना होता है, first thing. Second thing, this is not easy for everyone, क्योंकि airways are costlier than any other means, ये uh, काफ़ी ज़्यादा महंगा हो जाता है। तो सेकंड ऑप्शन अब बचता है फिर रेलवेज। रेलवेज जो होती है वो आपको आराम से और हैवी लगेज अगर आपको लेकर के जाना है तो वो भी, और चीपेस्ट मोड रहती है, और अपने अपने सुविधा के हिसाब से अपना जो है एक कंपार्टमेंट अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं। It helps in administration also, just like law and order maintenance, ये भी जो होता है एडमिनिस्ट्रेशन में हेल्प करता है। और बाकी नेशनल इंटीग्रेशन तो we have already discussed. Airway railways की प्रॉब्लम के बारे में अगेन देखा जाए तो देखिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही हो जाएगी कि ये जोन को कनेक्ट करता है, हाउस टू हाउस कनेक्ट नहीं करता है। प्लस सेकेंड थिंग, इंफ्रास्ट्रक्चरल काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, क्योंकि देखिए हमारे इंडिया में कहीं पर अगर प्लेन है तो कहीं पर माउंटेन्स हैं, प्लेटूज हैं, हार्ड माउंटेन है, तो उनको कट करने से एक जियोग्राफिकल प्रॉब्लम भी आ सकती है, अर्थक्वेक आ सकता है, मल्टीपल थिंग्स आ सकती हैं। इस वजह से रेलवेज़ को कनेक्ट कर पाना और उनको डेवलप कर पाना ये काफ़ी हार्ड टसल हो जाती है। इसके अलावा हेवी प्रेशर भी काफ़ी ज़्यादा है, <clears throat> मतलब कि we have limited rails but passengers और कम्यूटर्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं। इनफैक्ट अगर आप नॉर्थ इंडिया के ट्रेन में कभी ट्रैवल किए होंगे, इनफैक्ट अगर आप यूपी, बिहार, दिल्ली इनके स्टेट्स में अगर आप ट्रैवल किए होंगे तो you would have seen कि यहाँ पर जो रेलवेज होती हैं काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट और कह लीजिए कि काफ़ी ज़्यादा हैवी प्रेशर में चल रही होती हैं। Competition with the road transport है नो डाउट, क्योंकि आज की डेट में रेल और रोड काफ़ी कंपीट कर रही हैं because the prices are more or less same. In fact, if you are choosing third AC compartment in the railway, then you have also option of AC buses. तो कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा हो गया है। तो एक प्रॉब्लम यहाँ पर हो सकती है। कई बार क्या होती है कि रोड व्हीकल्स जो होती हैं वो कम टाइम ले रही होती हैं as compare to the railways, तो ये कंपटीशन काफ़ी अच्छा हो गया। This is actually good because competition will ultimately lead to development and it will develop railways as well as roadways, दोनों ही काफ़ी अच्छे हो जाएंगे। इनफैक्ट अगर आप यूरोपियन कंट्री में कभी गए हो, देखे हो, तो वहाँ पर जो रोड होती हैं, रोडवेज, रोड व्हीकल्स होती हैं, वो प्रेफर्ड होती हैं as compare to the railways. क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए आपको कहीं पर भी एक जगह से दूसरे जगह पर जाना है अगर, तो रेलवेज अगर मान लीजिए 12 घंटे का समय ले रही है, तो रोड से अगर आपकी बसेस वगैरह से आप जा रहे हैं तो आप 6 से 8 घंटे में ही उसे कवर कर सकते हैं। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं जो होती है, अ, समय की जो होती है एक काफ़ी कंस्ट्रेंट होती है और वो टाइम काफ़ी अच्छा हो जाता है रोल, अ, रेड, रोड में, ठीक है। इसके अलावा इकोनॉमिक बर्डन भी अगेन काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि, अ, रेलवेज जो होती हैं वो सब्सिडाइज फॉर्मेट में चलती हैं। इनफैक्ट अगर आप लोगों ने करंट अफेयर्स देखा होगा तो आप लोगों ने देखा होगा कि 98% रिकवरी ही केवल, सॉरी 98% जो होती है लॉस रेलवेज को हो रहा है। मतलब कि जितना भी आउटपुट कवर कर पा रही है, 100% अगर इनपुट दिया जा रहा है तो केवल और केवल आउटपुट इसमें 2% का ही आ रहा है, 98% लॉस में चली जा रही है। तो अपने आप में बहुत बड़ा, अ, एक, कह लीजिए ड्रॉबैक है इस रेलवे का, हमें इस पे काफ़ी ज़्यादा लुकआउट करने की ज़रूरत है। हालांकि जो होती है काफ़ी ज़्यादा फेयर चेंजेस वगैरह किए गए हैं, but still we have to look it here. इसके अलावा फॉल्टी प्लानिंग भी यहाँ पर की जाती है। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि डेवलपमेंट कर दी जाती है लेकिन उसको इम्प्लीमेंट होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। सपोज़ कहीं की रेलवे लाइन आपको, जैसे सपोज़, अ, बुलेट ट्रेन ही है, अब बुलेट ट्रेन का, अ, डिसीजन क्या है और कैसा है, this will obviously, uh, uh, will can be decided, uh, uh, on the evaluation of, uh, this, uh, thing in future. तो इस वजह से, uh, वो डिपेंड करता है कि आखिर में डेवलपमेंट कैसे होने वाली है उसके इकोनॉमिक पर्सपेक्ट को देख करके। सपोज बुलेट ट्रेन आपने डेवलप कर दी, बट अगर उसके कम्यूटर्स उसके पैसेंजर्स नहीं हो रहे हैं तो ऑब्वियसली बुलेट ट्रेन जो होगी वो लॉस में अगेन चलना शुरू हो जाएगी। जैसे अगर मान लेते हैं दिल्ली मेट्रो है या फिर कोई भी मेट्रो है, मेट्रो सर्विसेज काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गई हैं, मेट्रो सर्विसेज काफ़ी ज़्यादा कह लीजिए लोगों का ऑप्शन बना हुआ है। They are, they are not running into loss, they are actually profit making, uh, mode. तो इस वजह से एक प्लानिंग हमें करने की ज़रूरत होती है, एक बेटर प्लानिंग करने की ज़रूरत होती है। फॉल्टी प्लानिंग से काफ़ी प्रॉब्लम हो जाती है। एक छोटी सी प्लानिंग मैं आप लोगों को बताता हूँ। जैसे सपोज you have railways, अगर आप ओल्ड दिल्ली रेलवे स्टेशन पे गए होंगे तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि प्लेटफॉर्म पर ही जो है आपकी मैकडी मिल जाती है या फिर केएफसी मिल जाती है। केएफसी तो हालांकि नहीं है बट हाँ मैकडी आपको मिल जाएगी। तो इस तरीके के अगर हम फूड की स-, अ, सिस्टम यहाँ पर दे दें, हम लोग लीजिंग पे दे दें या फिर रेंट पे दे दें, तो ऑब्वियसली रेलवेज़ को काफ़ी ज़्यादा यहाँ से भी प्रॉफिट हो सकता है। देखिए आप रेलवेज़ को महंगा नहीं कर सकते हैं because आपको नहीं पता है यहाँ पर किस तरीके की क्लास ट्रैवल कर रही है। बट अगर कोई मैकडी अगर ओपन कर रहा है तो obviously he would have choice to go either in McD और he can go also to the IRCTC catering services. तो अलग-अलग सर्विसेज अपने हिसाब से चूज करके चलाया जा सकता है, लेकिन रेलवेज को कॉस्टली करना this is, this will be unethical and this will, this will come under capitalist policies. But we have mixed policy And we have seen a future of socialistic एक पर्सपेक्टिव देखा हुआ है, तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पर। इसके अलावा हाई रेट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। इनफैक्ट जो होती है, जो इलेक्ट्रिक लाइंस भी बनाई गई हैं, वहाँ पर क्या होता है कि टेंडरिंग नहीं होती है, वहाँ पर गवर्नमेंट गवर्नमेंट चीज़ों से ही इलेक्ट्रिसिटी परचेज कर रही होती है, तो काफ़ी हाई रेट पे वो परचेज हो रही होती है, तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक और लॉस मेकिंग अगेन होता है। तो अभी करंट अफेयर्स में आप लोगों ने फिर देखा होगा कि पंजाब में पहला ऐसा किया गया है जहां पर प्राइवेट बॉडीज़ को भी अब इन्वॉल्व किया गया है टेंडरिंग के लिए, और इस तरीके से यहाँ पर जो इलेक्ट्रिसिटी वाली चीज़ है इसमें अब कंपटीशन देखने को मिलेगा, और इस कंपटीशन के थ्रू अब जो चीज़ें हैं वो अब काफ़ी डेवलप्ड फॉर्मेट में होगी। This is not privatization actually, इसको बोलते हैं corporatization. This is corporatization and this is good. Privatization कहीं ना कहीं एक सिस्टम के साथ में कॉम्प्रोमाइज जरूर होता है, but corporatization is actually development of that sector and this is very important. ये कहीं ना कहीं सिस्टम को और इफिशियंट करेगा और काफ़ी अच्छा करेगा। अगेन यहाँ पर स्लो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस होती है क्योंकि रेलवेज पूरी तरीके से गवर्नमेंट बॉडी है और यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट चीज़ों को देख रहा होता है। फिलहाल में आप लोगों ने देखा होगा कि जो रेलवे बोर्ड है उसने कई सारी सर्विसेज को जो है इंटीग्रेट कर दिया है, अपने हेल्थ सर्विस को, अपने आरपीएफ को, सबको इंटीग्रेट करके वो एक अलग से सर्विस निकालने वाला है। तो ये एक अलग सिस्टम हो जाता है। सिस्टम अलग रहे, डिसेंट्रलाइज्ड रहे, अच्छी बात होती है, बट अगेन that depends कि आपकी डिसीजन मेकिंग प्रोसेस कैसी हो रही है। लेस सिस्टम, छोटा सिस्टम करप्ट सिस्टम भी बन सकता है और छोटा system fastest decision making sector भी बन सकता है। तो इट ऑल डिपेंड्स कि how this is getting tackled off, वो देखना होगा कैसे कर रहे हैं। इसके अलावा ऑब्सोलीट मशीनरी है काफ़ी ज़्यादा, जैसे कि जितने एक्सीडेंट्स होते हैं उनकी रिपोर्ट निकाली जाती है तो उसमें अल्टीमेटली यही निकल के आता है कि जो ट्रैक है काफ़ी पुराना है और इसे चेंज करने की ज़रूरत है। तो इंडिया में ट्रैक्स ऐसे अभी फ़िलहाल हैं कि जहां पर 140-150 किलोमीटर पर आवर ही ट्रेन्स को चलाया जा सकता है। इनफैक्ट कुछ ट्रैक ऐसे हैं जहां पर 60-70 की स्पीड रखनी पड़ेगी, अदरवाइज ये टॉपल कर जाएगा। तो ये एक अपने आप में ऑब्सोलीट मशीनरी और मेंटेनेंस प्रॉब्लम को दिखा रहा है कि एक बार बना देने से ही कुछ नहीं होगा, बट उसको मेंटेन करना काफ़ी ज़रूरी है। Instead of making new tracks, पहले हमें मेंटेनेंस की ओर में ध्यान रखना होगा, क्योंकि अगर वो एक तरफ से आप डेवलपमेंट करते आ रहे हैं, दूसरे तरफ से आपकी चीज़ें ख़राब होती आ रही हैं, तो उस डेवलपमेंट का कोई मतलब नहीं है। This is not a sustainable way of development. तो सस्टेनेबल तरीका हमें निकालना होगा, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और इसी वजह से मेंटेन करने की काफ़ी ज़रूरत है। इसके अलावा क्लीनलीनेस करने की भी ज़रूरत है, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि स्वच्छ भारत अभियान चलाया जरूर गया है, but railways still they are making pollution. In fact वो जो सैनिटरी मेजर्स होती हैं रेलवेज़ में वो आज भी उतनी ही ख़राब है जितनी पहले हुआ करती थी। हालांकि बायो टॉयलेट्स वगैरह लगाए गए हैं, बट स्टिल जो बिहेवियरल प्रॉब्लम है जो पब्लिक की, वो कहीं ना कहीं अभी भी दूर नहीं हो रही है। वो रेलवेज़ को आज भी अपनी प्रॉपर्टी न समझ करके दूसरे की प्रॉपर्टी समझते हैं and that is why they are damaging those products, those services. तो कहीं ना कहीं उनका ही लॉस हो रहा है बिकॉज टैक्स का पैसा उन्हीं का जा रहा है। Waterways के बारे में आगे देखा जाए तो waterways is the cheapest and oldest format of transport for heavy good and bulk cargoes. अब यहाँ पर जो वाटर ट्रांसपोर्ट होती है इसमें अगर आप देखेंगे तो 90% ऑफ कार्गो ट्रांसपोर्ट किया जाता है, लेकिन 70% ऑफ वॉल्यूम, जैसे ये वॉल्यूम बाई वेट है and this is volume by price बोल सकते हैं आपकी पैसे के थ्रू। तो कहीं ना कहीं ये दिखा रहा है कि यहाँ पर जो कॉस्टली चीज़ें होती हैं वो ट्रांसपोर्ट नहीं की जाती हैं, बिकॉज हमेशा एक डर रहता है कि अगर कोई पायरेट्स अटैक कर दिया या कुछ भी हो गया तो ये काफ़ी बड़ा लॉस हो जाएगा। तो इसके लिए हम लोग रोडवेज़ या फिर एयरवेज़ ही प्रेफर कर रहे होते हैं। लेकिन जो मोस्ट ऑफ द कार्गो है, जो वॉल्यूम बाय वेट है, वो काफ़ी ज़्यादा, मतलब 90% ऑफ द कार्गो जो ट्रांसपोर्ट हो रहा होता है वो Waterways के ही माध्यम से होता है। And why it is happening, क्योंकि ये चीपेस्ट मोड निकल के आता है। तो this is very important again. यहाँ पर कुछ क्लासिफिकेशन दिए गए हैं, जैसे एक होता है जो रिवर ट्रांसपोर्ट होता है, दूसरी होती है canal transport, and third is over shipping, overseas shipping. जो रिवर ट्रांसपोर्ट होता है, जैसे कि हमारे इंडिया में हमेशा मतलब हर जगह पर ही लगभग लगभग रिवर्स मिल जाती हैं जहाँ पर वॉल्यूम काफ़ी हाई होता है। अगर नॉर्थ इंडिया में देखेंगे तो गंगा, यमुना, इंडस, बहुत सारे ब्रह्मपुत्रा, हर जगह पर ही जो है Waterways है। सिमिलरली अगर आप मेनलैंड में आते जाइए और साउथ इंडिया में जाइए, Mahanadi, we have Brahmani, we have Godavari, Krishna, Kaveri, तो हमारे पास रिवर ट्रांसपोर्ट के लिए काफ़ी अच्छा खासा पोटेंशियल है, but we are not using it in an effective way. जैसे अगर आप देखेंगे कनाडा और यूएस के बीच में ग्रेट लेक्स है, सेंट लॉरेंस रिवर है, और इसे ये लोग काफ़ी तरीके से यूज़ करते हैं, मतलब कई ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हैं। जैसे suppose this is this is your USA and यहाँ पर मान लेते हैं कि ये आपकी सुपर मतलब लेक्स हैं और this is Saint Lawrence river. तो कनाडा और यूएस के बीच में जो ट्रांसपोर्ट है वो तो केवल इसी लेक से ही होता है, और दूसरा इस रिवर के थ्रू ये अटलांटिक ओशियन में भेज दिए जाते हैं। यहाँ से इन्हें जो होती है नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट मिलती है, जो कि इसे यूरोप तक लेकर के जाती है, और ये जो ड्रिफ्ट है, ये जो करंट है, वो इस ट्रांसपोर्ट मोड को काफ़ी ज़्यादा डेवलप कर दी है। तो again this is very important, और इस तरीके की डेवलपमेंट हम भी कर सकते हैं, इंडिया भी कर सकती है। यहाँ पर भी इस तरीके की वेव्स हैं, बट इसे डेवलप करने की ज़रूरत है और थोड़ा सा एक माइंडसेट बनाने की ज़रूरत है।
बजाय कि पेट्रोल एंड, uh, बायोडीजल और उन पर डिपेंडेंसी के, we have to develop our river transport या फिर कह लीजिए कि जो वाटर ट्रांसपोर्ट है इसे काफ़ी ज़्यादा डेवलप करने की ज़रूरत है। कई सारे काम भी यहाँ पर किए गए हैं, जैसे कि नियर अबाउट 111 Waterways मोड, मतलब Waterways जो होता है बनाया गया है, जिसमें से छः काफ़ी प्रोमिनेंट है और आप लोग उसको पढ़े भी होंगे कि एक, अ, गंगा हो गई, दूसरी जो है वो ब्रह्मपुत्रा हो गई, third one is the Kaveri का system, fourth one is the Godavari, Krishna और फिर बराक रिवर। तो इस छः के लिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट और इस पर ट्रांसपोर्ट भी चल रही है, लेकिन हमें और डेवलप करने की ज़रूरत है। बाकी के जो बचे हुए 105 Waterways हैं उनको भी हमें उसी तरीके से डेवलप करने की ज़रूरत है, पहली चीज़। दूसरा, इंफ्रास्ट्रक्चर लगाने की ज़रूरत है। तो ये सब चीज़ें अल्टीमेटली हमारे इस Waterway को काफ़ी डेवलप करेगी और हमारे कंट्री को काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ाएगी। आगे कैनाल ट्रांसपोर्ट की जाती है, कैनाल्स के थ्रू, पाइपलाइंस के थ्रू, इन सब के थ्रू भी डेवलप की जाती है। लेकिन ये जो ट्रांसपोर्ट होती है वो basically liquid material, gaseous material इनकी की जाती है। जैसे कि आपकी नेचुरल गैस हो गई, पाइपलाइन से पेट्रोल हो गया, जैसे रिसेंट में अभी नेपाल के साथ में अमलेखगंज में लगाया गया है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। इसके अलावा तापी प्रोजेक्ट के बारे में भी आप बता सकते हैं, जहां पर तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, इनके साथ में पाइपलाइन बनाई गई है। तो ये भी अपने आप में कैनाल ट्रांसपोर्ट और पाइपलाइन के ही फॉर्मेट को दिखा रहा होता है। This is very important. इसके अलावा ओवरसीज शिपिंग होती है, मतलब कि इंटरनेशनल शिपिंग होती है। On the basis of their working, overseas shipping may be divided into the liner and the trams. तो इस तरीके से अलग-अलग यहाँ पर मेनली पेट्रोलियम प्रोडक्ट के लिए ही ये शिपिंग कराई जाती है। India has a long coastline. About 90% of the sea borne trade is handled by a major port of जितने भी हैं। अभी रिसेंट में क्या है कि वाधवन को भी एक मेजर पोर्ट बना दिया गया है। We have देखिए major port as well as minor port, ये आपने अभी बेसिक gs में पढ़ा होगा। मेजर पोर्ट के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल होती है, माइनर पोर्ट के लिए state government as well as central government responsible होती है। इसके अलावा जो होती है प्राइवेट भी पोर्ट्स होते हैं हमारे पास। तो इसी तरीके से जो वाधवन है वो अभी नया मेजर पोर्ट बना दिया गया है। India is bordered by Bay of Bengal, Arabian Sea and Indian Ocean and has a coastline of more than 7,000 kilometers. It has an extensive network of inland waterways and seaport. The inland waterway include river, canal, backwaters and creek. The total navigable length of inland waterway is near about 14,500. देखिए डेटा आप लोग याद रखिएगा, this is very important and you can use this data not only here in the transport but anywhere. आप GS पे भी यूज कर सकते हैं, काफ़ी बेसिक और काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा है।
The growth in international trade due to removal of trade barrier has made the developing countries to concentrate more on improvement of their infrastructure like road, airways and जितनी भी चीज़ें होती हैं उनको काफ़ी डेवलप कर दिया है। Shipping plays an important role in the transport sector of India's economy. Almost 98% of India's overseas. देखिए ये जितनी भी चीज़ें होती हैं we have already discussed the concepts and, uh, यहाँ पर मोस्टली जो चीज़ें होती हैं वो फैक्चुअल ही हैं। बाकी इसके अलावा हम लोग, uh, मेरिट्स ऑफ एयरवे Waterways के बारे में अगर देखें तो ये, uh, Road और Rail की जितने भी प्रेशर होते हैं, uh, रिगार्डिंग द फ्रेट्स, उसको ये काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस कर देता है, क्योंकि अभी हम लोगों ने देखा 90% ऑफ जो ट्रेड हो रही है, हालांकि वो इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में था, लेकिन कहीं ना कहीं वो नेशनल ट्रेड में भी हेल्प करता है। रिलेटिवली लेस पॉल्यूशन है तो, अ, लेस कैपिटल इंटेंसिव भी होती है, काफ़ी ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करती है। इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस हम लोग ये कर लेते हैं। देखिए हमारे पास क्या होती है कि सपोज़ कोई शिपमेंट आई, ठीक है, इस शिपमेंट में क्या होता है कि आते ही यहाँ पर कस्टम क्लियरेंस और एक्साइज, मतलब यहाँ पर हमें एडमिनिस्ट्रेटिव मॉनिटरिंग या फिर कह लीजिए एडमिनिस्ट्रेटिव चेकअप के थ्रू होकर के जाना होता है। तो इसमें क्या होती है कि इस स्टॉक को यहाँ पर प्रिजर्व करना होता है। इस प्रिजर्व करने के लिए यहाँ पर अलग-अलग ब्लॉक्स बने होते हैं और इस ब्लॉक के लिए भी एक अलग से एम्प्लॉयमेंट क्रिएट कर दिया जा सकता है। सपोज कोल्ड चेन लगानी पड़ रही है तो कोल्ड चेन के लिए भी एक नया डेवलपमेंट किया जा सकता है। फिशिंग के लिए अगर करना है तो आप एक नया डेवलपमेंट कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं एक अच्छा खासा यहाँ पर मार्केट डेवलप किया जा सकता है। In fact suppose this is the shipment area, तो इस एरिया में अच्छा खासा एक मार्केट भी लगाया जा सकता है जो रिलेटिवली लेस कॉस्ट पे, मतलब कि जो प्राइस है ऑब्वियसली वो प्राइस ज़्यादा ट्रांसपोर्ट हुआ नहीं तो ज़्यादा बढ़ भी नहीं पाएगा। तो यहाँ पर एक अच्छा खासा एक सिटी मॉल टाइप का बनाया जा सकता है जहाँ पर लोग आकर के यहाँ पर परचेज करके फिर अपने अपने घरों में जा सकते हैं। तो this is very important और this can create a large employment. Second thing, parallel में इसके रेलवेज, हालांकि ये तो चलती ही हैं लेकिन इसको और डेवलप किया जा सकता है। इस रेलवेज के थ्रू यहाँ पर फिर से एक एम्प्लॉयमेंट क्रिएट किया जा सकता है, लेबर फोर्स को यहाँ पर भी अट्रैक्ट कराया जा सकता है। यहाँ पर रोडवेज भी बनाई जा सकती हैं, Road के थ्रू भी इस चीज़ों को लेकर के जाया जाएगा तो अगेन नया एम्प्लॉयमेंट क्रिएट हो जाएगा। तो यहाँ पर बहुत अच्छा खासा ऑप्शन होता है इस एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करने का। This is the cheapest mode of transport we have discussed it several times. Promote coastal based industries such as fishery and coral collection. It promote tourism, no doubt. यहाँ पर tourism काफ़ी, क्योंकि देखिए अगर suppose if you have ever gone with, uh, to the Andaman and Nicobar, वहाँ पर आपको फेरीज लेनी पड़ती हैं और ये फेरीज जो होती हैं अगेन कहीं ना कहीं टूरिज्म को भी प्रमोट कर रहा होता है। तो this is very important again.
कुछ प्रॉब्लम्स ऑफ Waterways के बारे में बात करें तो देखिए कंजेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कंजेशन काफ़ी ज़्यादा होता है इस Waterways के थ्रू, बहुत सारे शिपमेंट एक साथ आ जाते हैं फिर वो कंजेशन क्रिएट करते हैं। कहीं ना कहीं ये भी पॉल्यूशन करता है और एक डर रहता है कि अगर ये शिपमेंट, अगर ये जो शिप है, अगर वो गलती से भी कहीं पर टकरा गया या फिर किसी वजह से वहाँ पर पेट्रोल की लीकेज हो गई तो ऑयल स्पिलेज का काफ़ी ज़्यादा डर रहता है, और वो भी ओशियन में। तो अपने आप में ये इकोसिस्टम डिसबैलेंस कर देगा, क्योंकि अगर पेट्रोल या फिर पेट्रोलियम प्रोडक्ट लीक होती है तो ऑब्वियसली एक बड़े लार्ज स्केल पे हमें इसका डैमेज देखने को मिलता है। और ये कई बार हमें देखने को मिला, इंडियन ओशन में भी, हमें बे ऑफ बंगाल में देखने को मिला है, तो पैसिफिक ओशन में तो कई ज़्यादा कई जगहों पर हमें इस तरीके की सिचुएशन देखने को मिली है। आगे heavy pressure on container traffic, इसके अलावा लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर है, एडमिनिस्ट्रेटिव इफिशियंसी, इन कई तरीके की यहाँ पर प्रॉब्लम आती है। इसके बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर रखा है, तो अगेन इसी चीज़ को डिस्कस करने का कोई मतलब नहीं है। एडमिनिस्ट्रेटिव इनएफिशिएंसी के बारे इसका मतलब यही है कि यहाँ पर क्या होती है कि एक शिपमेंट को क्लियर करने में नियर अबाउट सेवन टू फोर्टीन डेज लग जाते हैं। अब ये बताइए अगर कोई पेरिशेबल आइटम होगा तो ऑब्वियसली वो पूरा ख़राब हो जाएगा। अब यहाँ पर अलग-अलग केमिकल्स, प्रिजर्वेटिव्स का यूज़ किया जाएगा इसको बचाने के लिए। तो हमें एडमिनिस्ट्रेटिव इफिशियंसी को बढ़ाना होगा ताकि ये पेरिशेबल आइटम्स आगे बढ़ें और बाहर के जो फॉरेन की कई सारी और भी चीज़ें हैं वो भी अट्रैक्ट हों, आगे बढ़ें, हमारे पास आएँ। लास्टली हम लोग डिस्कस कर लेते हैं एयरवेज के बारे में। एयरवेज जो होती है वो हालांकि ज़्यादा कुछ डिस्कस करने को है नहीं, बट स्टिल कुछ चीज़ें हैं, like it is the ninth largest aviation market in the world with a size of around 16 billion US dollar and is poised to the third biggest by 2020. India की जो एविएशन इंडस्ट्री है वो प्रॉमिस करती है ह्यूज ग्रोथ पोटेंशियल। क्यों करती है? क्योंकि देखिए ये अभी अंडर डेवलपमेंट फेज है, तो अंडर डेवलपमेंट फेज में अचीवमेंट हासिल करना काफ़ी आसान होता है, लेकिन इसे डेवलप करना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि ये अगर डेवलप नहीं किया जाएगा तो obviously country will not be called as a developed nation. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है और इनफैक्ट ये भी काफ़ी अच्छा एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन इंडस्ट्री होती है। Civil aviation industry in India is experiencing a new era of expansion driven by factors such as low cost carrier, modern airport, foreign direct investment in domestic airline. इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, यहाँ पर कुछ खास है नहीं एंड मोस्टली डेटा ही दिए गए हैं, तो आप इसे देख लीजिएगा। इसके अलावा जो रिस्पॉन्सिबल एडमिनिस्ट्रेशन है या फिर कह लीजिए बॉडीज़ है, वो होती है एक डीजीसीए, जो बेसिकली मैनेजमेंट और जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस देखनी होती है वो इन्हीं का डीजीसीए का काम होता है। ये भी मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के ही अंतर्गत आती है। इसके अलावा bureau of civil aviation security होती है जो बेसिकली स्टैंडर्ड एंड मेजर्स को देख रही होती है regarding the security of the civil flights.
इसके अलावा हमारे पास एयर इंडिया है, तो एयर इंडिया आपको पता ही होगा कि ये एयर एयरलाइन कैरियर है जिसके शेयर्स को अब गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा सेल आउट कर रही है। तो अब देखते हैं नियर फ्यूचर क्या होता है। Next one is Airport Authority of India, this is a PSU under Ministry of Civil Aviation, और ये इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट से रिलेटेड इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो जितने भी डेवलपमेंट वगैरह करने होते हैं, सिविल इंजीनियरिंग करनी होती है, वो यही करते हैं। हेलीकॉप्टर के लिए पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड है, जो कि बेसिकली हेलीकॉप्टर सर्विसेज प्रोवाइड करता है रिमोट एंड हिली एरियाज में। कुछ प्रॉब्लम्स है एयरवेज की, मेरिट्स तो आप लोग खुद ही लिख सकते हैं। प्रॉब्लम्स के बारे में अगर देखें तो देखिए एक लॉस मेकिंग इंडस्ट्री है। उसके पीछे रीज़न यही है कि जो हमारी इसमें फ्यूल लगती है, टीसी जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली आती है। इसमें ब्लेंडिंग भी हम अभी नहीं कर पा रहे हैं, हालांकि अभी ब्लेंडिंग की गई है पेट्रोल बायोडीजल की, और उस ब्लेंडिंग के थ्रू देहरादून से दिल्ली के लिए फ़्लाइट भी उड़ाई गई है। तो हम लोग इसमें डेवलपमेंट कर रहे हैं, but still it is running into loss. और लॉस के पीछे कई सारे रीजंस होते हैं, वो technical reasons of the airline carriers हैं। इनका कहना होता है कि सपोज जैसे इंडिया में हर एक एयर, पहली बात तो एयरपोर्ट वो सिटी के एकदम साइडवेज में होती हैं, तो जो मेनलैंड की है वहाँ पर तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, but in the coastal areas like Andhra Pradesh और केरला और तमिलनाडु, यहाँ पर जो एयरपोर्ट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड मैनर में है। रिस्ट्रिक्टेड मैनर का मतलब कि वो फ्री जोन नहीं है। सपोज कहीं कोई गलती हो जाती है तो obviously flight will go into the ocean, तो एक प्रॉब्लम हो जाती है। तो यहाँ पर अलग अलग तरीके की लैंडिंग होती है, like 30 degree landing, 60 degree landing and 90 degree landing. Suppose अगर कोई भी इमरजेंसी कंडीशन आती है तो जो पायलट्स होते हैं वो 60 डिग्री लैंडिंग या फिर 90 डिग्री लैंडिंग को प्रेफर कर रहे होते हैं। तो इससे जो एटीएफ है, जो इसकी फ्यूल है, वो काफ़ी ज़्यादा खर्च होती है। लेकिन जो एयरलाइन कैरियर्स हैं, जो कंपनी है, वो पायलट्स को हमेशा बोलती हैं कि नहीं, you have to take only the 30 degree और 60 degree so that to save the fuel. और इस फ्यूल को सेव करके फिर वो जो प्राइस होती है उसको काफ़ी कॉम्पिटिटिव और चीप रख सकते हैं ताकि वो अट्रैक्टिव दिखे। बट अगेन कहीं ना कहीं उसे सेफ्टी के साथ में एक कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है, जिसके कारण से कई सारे एक्सीडेंट्स वगैरह लगातार हमें कंटिन्यूअसली देखने को मिल जाते हैं। तो ये एक लॉस मेकिंग इसी वजह से इंडस्ट्री चल रही है। इसके अलावा स्ट्राइक्स हो जाते हैं, स्ट्राइक के कारण से अगेन लॉस हो जाती है एंड एयरवेज ये अपने आप में बहुत ही लिमिटेड कह लीजिए कि एम्प्लॉय की चल रही होती है। Decline in quality of service, again मैंने एक केस स्टडी आपको दे दिया जहां पर आप डिक्लाइन इन सर्विसेज के बारे में समझ गए होंगे। इसके अलावा high aircraft to man ratio है, जिसके कारण से अगेन एक प्रेशर काफ़ी ज़्यादा है। इसके अलावा स्टिफ कंपटीशन है, जिसके कारण से सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के साथ में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। ओल्ड एयरक्राफ्ट्स हैं, जिसके कारण से अगेन एक्सीडेंट्स भी काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। एक्सपेंसिव फेयर्स हैं तो लेस अट्रैक्टिव रहता है। High class at max it attracts to middle class, और जो लोअर क्लास होता है वो फिर वो अट्रैक्ट नहीं होता है, अगर उसे बहुत मजबूरी होती है then only he prefer this.
इसके अलावा mismanagement and political interference काफ़ी ज़्यादा होता है एयरवेज में। कुछ भी होती है तो पहले शट डाउन कर दिया जाता है, तो अपने आप में ये लॉस मेकिंग हो जाती है because this is not properly managed. तो इस वजह से प्रॉपर मैनेजमेंट की वजह से प्रॉब्लम आ जाती है। तो this is all discussion for today. इसके अलावा कुछ क्वेश्चंस देख लीजिए पास्ट ईयर के, आप लोग इसको लिख करके अपने आंसर जो है वो ईमेल कर सकते हैं recognitionias@gmail.com पे। From there we will give you some feedback. These are the questions based on the today's discussion जो पास्ट ईयर में पूछे गए हैं, तो इनको आप लोग लिख सकते हैं। इसके अलावा if you have any question you can also refer this mechanism, the description box में इसकी लिंक दी गई है, तो वहाँ पर आप चीज़ों को देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and thank you so much.